जय हिंद साथियों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि इसी प्रकार आप अपनी निरंतरता बरकरार रखे हैं, इसी प्रकार आप अपने उद्देश्य के प्रति समर्पित हैं और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। और हमारा उद्देश्य क्या है? हमारा उद्देश्य है एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, सरकारी नौकरी। तो सारी चीज़ों को हम यहाँ जो देखते हैं, पढ़ते हैं, समझते हैं, याद करते हैं, वो सारी चीज़ें हमारे उद्देश्य के प्रति है, हमारे एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के प्रति है। तो आइए अपने एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के प्रति हम एक महान महान व्यक्ति की चर्चा करते हैं, उनके अनुभव को समझते हैं, फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। तो आइए, कन्फ्यूशियस कहते हैं कि बड़ा सोचो, जल्दी सोचो और आगे सोचो। बड़ा सोचने से तात्पर्य यह है साथियों कि बड़ा बड़ा नहीं सोचना है, बड़ा सोचना है मतलब हमारा हमारा लक्ष्य जो होना चाहिए वो हमेशा बड़ा होना चाहिए। और बोलते हैं आगे में जो है आपका कि जल्दी सोचो। आप जानते हैं इस चीज़ को कि अगर कंपटीशन का लेवल देखा जाए या प्रतियोगिता का स्तर, अगर हिंदी मीडियम वाले छात्र समझे तो आपका प्रतियोगिता का स्तर जो है, स्तर जो है वो बहुत ही ऊंचा हो चुका है। तो प्रश्न की विविधताएं बहुत प्रकार से बढ़ गई है और गहन अध्ययन की हमें बहुत आवश्यकता है। तो अभी जो हम क्विक रिवीजन फॉर्मेट में एक Smart Study वे पे सारी चीज़ें देख रहे हैं, साथ में गहन अध्ययन करना भी ज़रूरी है। तो Competition Community का सेपरेट सेगमेंट बना हुआ है cgpsc and आपका स्टेट PSC का, तो उसमें आप स्टेट PSC का सेगमेंट बना हुआ है, तो स्टेट PSC का सेगमेंट में आप जा सकते हैं और बेहतर तरीके से फैकल्टी से, बेस्ट फैकल्टी से आप सारी चीज़ें अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं डिटेल में, ठीक है। तो आइए हम अपने Smart Study के वे के ओर चलें कि जल्दी सोचो का तात्पर्य यह है कि हमें सोचने में देरी नहीं करनी है। Then उसके बाद आगे सोचो। आगे सोचने से तात्पर्य यह है साथियों कि हम जो पढ़ रहे हैं, हम जो याद कर रहे हैं, हम जो अपने उद्देश्य के प्रति समर्पित है, वो हमारे लिए सही है या नहीं है, या मैं बेहतर कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ, इन सब सारी चीज़ों को बेहतर तरीके से करके या सोचते हुए आगे बढ़ना है। उसके बाद आगे बोलते हैं कन्फ्यूशियस कि विचारों पर किसी का एक अधिकार नहीं है। बिल्कुल विचारों पे किसी का भी एक अधिकार नहीं होता। व्यक्ति मानव का जो है प्रवृत्ति है विकास, और मानव जो है विकास करते करते अपनी सोच का दायरा बढ़ाते जाता है। तो कोई भी व्यक्ति जो है आपका अच्छी सोच रख सकता है, बेहतर सोच रख सकता है, तो अपना स्तर हमेशा बेहतर रखें। आगे बढ़ते हैं, मेरी बातें आप लोग को समझ में आई होगी। और जो है हम पढ़ते हैं जो पढ़ रहे हैं, पढ़ क्या रहे हैं हम। इससे पहले जो आपको मैंने बताया था, सबसे पहला वीडियो अगर देखें हमारा, कि सभी विषय के सभी टॉपिक कवर्स कराए जाएंगे। अब सभी विषय के सभी टॉपिक्स में आपका इंडियन ज्योग्राफी कंप्लीट हो चुका है। Then उसके बाद इंडियन history की ओर हम बढ़े हैं। इंडियन history में एंशिएंट पोर्शन कवर हो गया है। अब हम बढ़ रहे हैं मध्यकालीन भारत के इतिहास की तरफ। और मध्यकालीन भारत के इतिहास में भी हमने जो है पांच राजवंशों के बारे में, दिल्ली सल्तनत के बारे में अच्छे से चर्चा की।
अब उन राजवंशों ने किस प्रकार से शासन किया है, किस प्रकार से उनकी शासन प्रणाली रही है और किस प्रकार से उनकी व्यवस्थाएं रही हैं, उन सब सारी चीज़ों को हम दिल्ली सल्तनत के प्रशासन में पढ़ेंगे। आशा करता हूँ मेरी बातें आप लोग को समझ में आई होगी। तो आज का टॉपिक है आपका दिल्ली सल्तनत में प्रशासन, ठीक है, the administration administration of Delhi Sultanate, ठीक है, ये हम पढ़ने वाले हैं। तो आइए हम बढ़ते हैं आगे। ये रहा आपके पांच राजवंश जिनके बारे में हम पढ़े हैं। तो आइए पहले दिमाग में एक पिक्चर सेट करें, एक दिमाग सेट करें कि हम इस प्रशासन, आपका एक प्रशासन प्रणाली को किस प्रकार से समझ सकते हैं। अगर देखा जाए साथियों तो दिल्ली सल्तनत का जो प्रशासन रहा है वो बाकी प्रशासन से बिल्कुल अलग रहा है, बिल्कुल भिन्न रहा है। अब बाकी क्या, इससे पहले हमने मगध साम्राज्य की प्रशासन प्रणाली पढ़ी थी, शासन प्रणाली पढ़ी थी, जिसमें हमने कौटिल्य के अर्थशास्त्र के प्रशासन के बारे में चर्चा की, ठीक है, गुप्त वंश के कुछ शासन प्रणाली के बारे में चर्चा हुई। देन उसके बाद अब देखने को मिल रहा है मध्यकालीन भारत के इतिहास में आपका दिल्ली सल्तनत का प्रशासन। तो दिल्ली सल्तनत का प्रशासन बिल्कुल अलग है। बिल्कुल अलग कैसे है? दिल्ली सल्तनत का प्रशासन जो है राजतांत्रिक है। राजतांत्रिक का तात्पर्य सुल्तान जो बोलेगा वो होगा, ठीक है, सुल्तान जो करवाना चाहेगा वो होगा। लेकिन सुल्तान में भी किसी का प्रभुत्व था, मतलब सुल्तान के ऊपर भी किसी ना किसी का दबाव था, किसी ना किसी का आपका सोच थी जिसको सुल्तान फॉलो करता था। तो उन सब सारी चीज़ों को पढ़ना है। अब सुल्तान किसको फॉलो करता थे या सुल्तान किससे परमिशन लेता था, ये तो बात अलग चीज़ बता दी है सर। सुल्तान जो है खलीफाओं पे डिपेंडेंट था। कैसे? इस्लाम धर्म के अनुसार याद रखिएगा साथियों, खलीफा होते हैं मोहम्मद पैगंबर के बाद, मोहम्मद पैगंबर साहब के बाद जो है आपका खलीफा होते हैं, और खलीफा जो है उन्हीं से ही खिलाफत मिलती है कि जो ये शासक है, जो इस धर्म से संबंधित, जो इस्लाम से संबंधित शासक है, वो यहाँ शासन कर रहा है, उनको रिपोर्ट करना होता था, ठीक है, था, अब नहीं, पहले था, अब नहीं, ठीक है। तो आपका ये खलीफा जो थे वो इनको शासन करने की परमिशन देते थे, तो वो पर्टिकुलर जाके उस क्षेत्र क्षेत्र विशेष में शासन करते थे। अब बात यहाँ आती है कि खलीफा तो परमिशन दे दिया, अब सुल्तान जो है पहुंच गया कहाँ, शासन करने भारत में, दिल्ली में। अब वहाँ खलीफा को रिपोर्ट तो करना होगा कि इस प्रकार से शासन हो रहा है। तो खलीफा के बाद अगर किसी का प्रभुत्व होता था या खलीफा के बाद अगर कोई परामर्श करते थे सुल्तानों को, तो वो थे आपके उलमा। तो याद रखना है कि दिल्ली सल्तनत की शासन प्रणाली, प्रशासन प्रणाली जो है अरबी और फारसी प्रशासन प्रणाली, प्रशासन प्रणाली से संबंधित है।
आशा करता हूँ मेरी बातें आप लोग को समझ में आई होगी। लेकिन हर शासन या हर सुल्तान जो है वो खलीफा की बात नहीं मानेगा। मैंने आपको बताया कि ये खिलजी वंश है, इसमें एक शासक है जिसका नाम है अलाउद्दीन खिलजी, और अलाउद्दीन खिलजी जो है खलीफा की बात जो है नहीं मानता है, अपना धर्म चलाने का कोशिश करता है। और मैंने इसका प्रश्न भी कराया था, लेकिन बाद में किसी प्रकार से प्रभुत्व में आके वो समझ जाता है। उसके बाद इसमें एक और शासक आता है, मुबारक खिलजी। मुबारक खिलजी जो है वो अपने आप को खलीफा घोषित कर देता है, ठीक है। तो यहाँ जो है आपको अनबन देखने को मिला पिछली कक्षाओं में। तो ये भी नहीं है कि आपका खलीफा का ही प्रभुत्व रहेगा, व्यक्ति विशेष के व्यक्ति के विचारों से तो हम किसी चीज़ को नहीं बदल सकते। अगर सुल्तान ये सोच ले कि मैं ही अधिकार करूंगा, मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, तो सच में बात यह है कि अगर वो अच्छी सेना बना लिया है, अच्छा अपनी व्यापकता बना लिया है, अच्छी तरह से लोगों से अपना व्यक्तित्व बना लिया है, तो उसको कोई जो है डिस्टर्ब भी नहीं कर सकता, क्योंकि उसके साथ जनता खड़ी हुई है, है ना। तो हम जो है इस प्रकार से शासन को पढ़ेंगे। उसके बाद कुछ जो है शासन प्रणाली प्रतिपादित किया, यानी कुछ शासन प्रणाली जो है आपका स्टार्ट किया गुलाम वंश वालों ने, कुछ खिलजी वंश वालों ने, कुछ तुगलक वंश वालों ने, कुछ सैयद और कुछ लोधी वंश वालों ने। और जो है नाम देखने को मिलता है टिपिकल टिपिकल। तो आइए उसको आसानी से समझते हैं और आसानी से समझने के साथ साथ उसे याद भी करेंगे और प्रश्नों द्वारा उसे बनाएंगे भी। चलिए, आशा करता हूं मेरी बातें आप लोग को समझ में आई होगी। अब देखिए कि दिल्ली सल्तनत में गुलाम वंश, चलो यहाँ से नहीं, मैं आपको सीधा वर्डिंग की ओर लेके जाता हूँ, यहाँ बाद में आएंगे हम। तो वर्डिंग्स की ओर जाते हैं जिसमें कि हमेशा बच्चा फंसता है और बच्चा जो है पेपर हॉल में इस चीज़ की गलती करता है। तो आइए देखते हैं कि सबसे पहले लिखा है नाइब, नाइब ए मुमालिक, ठीक है, मेरे को भी पढ़ने में थोड़ा सा क्या हो गया, जबान फिसल गई। तो नाइब ए मुबालिकात, मुबालिक, मुमालिक या मुमालिकात दोनों एक ही चीज़ है, मुमालिक भी कहा जाता है, नाइब ए मुमालिकात या मुमालिक। ये क्या था, नाइब मतलब क्या होता है पहले समझना है। नाइब मतलब होता है कि प्रतिनिधि। तो जब सुल्तान इसको नाइब मुबालिक बनाएगा, क्षमा चाहूँगा जबान फिसल जाती है कभी-कभी, तो नाइब मुमालिक अगर किसी को बनाएगा तो वो क्या होगा आपका, उसका प्रतिनिधि, प्रतिनिधित्व करेगा, ठीक है, उसका रिप्रेजेंटेशन करेगा, रिप्रेजेंट करेगा उसको। तो रिप्रेजेंट जब करेगा नाइब मुबालिक, तो लिखाया हुआ यहाँ सुल्तान के बाद यह राज्य का प्रमुख पदाधिकारी था, ठीक है, क्लियर है इतना। देन उसके बाद वजीर, वजीर के बारे में बताने की जरूरत भी नहीं है लगता है मेरे को, चलो बता देता हूं कि वजीर जो था इसका एक विभाग था, कार्यालय था, और इस कार्यालय में जो है आपका यहाँ दिखेगा कि कार्यालय में भी कुछ अधिकारी है, लेकिन आइए पहले समझते हैं वजीर क्या करता था। जितना भी आय व्यय है, जितना भी आय व्यय है, शतरंज खेले होंगे तो वजीर को जो है एक स्पेशल प्रेफरेंस मिलता है, ठीक है। और ये भी बात है कि जो एक आखिरी का प्या-, मतलब जो प्यादा होता है, जो आखिरी घर में पहुंच जाता है, वो भी वजीर बन जाता है। तो ऐसा हुआ भी है, ठीक है। बलबन एक समय में गुलाम था और बलबन क्या किया, शासन किया।
ठीक है। तो दीवाने विजारत अगर देखा जाए तो ये क्या करता था, राजकीय आय व्यय का व्यवस्था करता था, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं कि राजकीय आय व्यय का ये व्यवस्था करता था। तो वजीर से तो मेरे को हिसाब से आप लोग को कंफ्यूजन नहीं होगा। अब यहाँ दिखाई देगा मुशरिफ और आपका मुस्तौफी, मुशरिफ और मुस्तौफी। तो मुशरिफ जो था वो महालेखाकार था। महालेखाकार किसके अंदर रहेगा, जो लेखा जोखा देखेगा, आय व्यय देखेगा, उसी के अंदर रहेगा ना। तो मुशरिफ किसके अंदर रहेगा, आपका वजीर के अंडर रहेगा। देन उसके बाद मुस्तौफी महालेखाकार परीक्षक चेकिंग करता था, तो चेकिंग कौन करेगा आपका, मुस्तौफी। मुस्तौफी चेकिंग करेगा। कौन करने बोलेगा चेकिंग, वजीर करने के लिए बोलेगा, ठीक है। वजीर जो है करने बोलेगा। आशा करता हूँ मेरी बातें आप लोगों को समझ में आई होगी। फिर उसके बाद यहाँ देखेंगे, यहाँ से प्रश्न हमेशा पूछता है कि दीवाने आरिज, थोड़ा मिटाल देता हूँ इसको मैं, ठीक है। दीवाने आरिज भाई ये प्रश्न हमेशा देखने को मिलता है। अब ये क्या है, तो दीवाने आरिज जो है वो सैन्य विभाग है। दीवाने आरिज जो है सैन्य विभाग है। दीवाने आरिज जो है सैन्य विभाग है। तीन चार बार सुनो, प्रश्न पूछता है सीधा सीधा, ठीक है। तो दीवाने आरिज सैन्य विभाग है। दीवाने इंशा नहीं होगा, ये दीवाने ईशा होगा। दीवाने ईशा जो है आपका आलेख विभाग है। आइए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब जो है दीवाने रसालत, दीवाने रसालत को कैसे समझेंगे, देखिए क्या लिखा है, इसका अधिकारी रसालत मुमालिक होता था जो विदेशी मंत्री की हैसियत से कार्य करता था, ठीक है। तो अगर हम इतना ही याद रखें रसालत को, तो रसालत से तात्पर्य है कि सभी क्षेत्र में, मतलब पूरा विश्व के दृष्टिकोण से जो है वो उसको सारी छूट मिल चुकी है, जो आपका कोई आ रहा है या कोई जा रहा है, और सारी चीज़ें जो है वो इससे कनेक्टेड रहती थी दीवाने रसालत से। दीवाने रसालत याद रखना है वित्त विभाग, सॉरी आपका विदेश मंत्री, विदेश मंत्री दीवाने रसालत, विदेश मंत्री दीवाने रसालत, विदेश मंत्री दीवाने रसालत, विदेश मंत्री दीवाने रसालत, ठीक है। अब देखो यहाँ दो चीज मिलेगी, ये दोनों चीजों को अच्छी तरीके से समझना है हमें। यहां से भी प्रश्न पूछा गया है। तो पहला क्या है आपका, सद्र उस सुदूर। दरअसल ये एक धार्मिक पद था जो कि मुस्लिमों से या आपका इस्लाम धर्म का पालन करने वाले लोगों से जो ज़कात लिया जाता था उसका लेखा जोखा ये रखता था, सिर्फ इतना ही याद रखना है, ठीक है। और जो है आपका इसे जो है एक नॉर्मल में नॉर्मल वे पे समझें तो किस प्रकार से समझ सकते हैं कि सद्र, ओहो बोर्ड महोदय बहुत नाराज होते हैं मेरे से, मत हो भाई नाराज, ठीक है। सद्र और सुदूर जो है वो आपका क्या बताया मैंने आपको, सद्र और सुदूर जो है आपका धार्मिक पद रहा है जो कि इस्लाम धर्म का पालन करने वाले जितने भी आपके जकात मिलता था, जकात जो है आपका, जकात जो है वो मिलता था किसको, आपका जकात लिखा गया भाई, क्षमा चाहूंगा, क्या है आपका ज़कात होता है, ठीक है। तो ज़कात मिलता था उसका जो है ये लेखा जोखा करता था। कौन? सदरुस सुदूर। अब सदरुस सुदूर को जो है आपका उस समय कहा जाता था, सदर से याद रखना है सदर। क्या याद रखना है? सदर। सदर भी कहा जाता था नॉर्मल वे पे, सब जो है सामूहिक रूप से इनको सदर भी कहा जाता था, ठीक है, क्योंकि एक धार्मिक पद था, ठीक। उसके बाद जो है आपका काजी उल कुजात, ये न्यायाधीश थे महोदय हमारे, आपके न्याय करने वाले न्यायाधीश थे हमारे काजी उल कुजूत, ठीक है, सॉरी काजी उल कुजात, ठीक है। उसके बाद जो है आपका वकील दर, वकील दर थे आपके। यहाँ देख सकते हैं कि जितने भी शाही परिवार होते थे, शाही परिवार का देखभाल कोई करता था, कौन थे आपके? वकील ए दर। इसको देखते जाइए और पेपर हॉल का प्रेशर जो है जो है आप रिलीज करते जाइए। ये जो है जितने बार आप इस वीडियो को देखेंगे उतने बार ये सारी चीज़ें क्लियर होंगी और जो है आप अच्छी तरह से पेपर हॉल में क्वेश्चंस बना पाएंगे, ठीक है। सारे वन लाइनर फैक्ट्स यहाँ उठा के रख दिए गए हैं। उसके बाद है अमीर हाजिब, ठीक है। अब जो है, जो है इस अमीर हाजिब याद रखना है। हाजिब से क्या तात्पर्य है साथियों? हाजिब में याद रखना है, ये वर्ड उठाना है, हाजिब। सुल्तान से जो भी मिलने जुलने आता था, जो भी हाजिरी देता था, हाजिरी देता था, सॉरी हाजिरी नहीं होता, हाजिरी होता है, तो जो भी हाजिरी देता था उसको जो है आपका हाजिरी ही होता है जी। कंफ्यूजन है थोड़ा, उर्दू वर्ड है, कभी-कभी हम उर्दू में कभी-कभी थोड़ा कंफ्यूजन हो जाता है, ठीक है। तो देख लीजिएगा हाजिरी और हाजिरी में। तो जो भी हाजिरी देता था किसके पास? सुल्तान के पास। तो सुल्तान के पास जो भी हाजिरी देता था उसका जो है लेखा जोखा करता था और साथ में जो है उसकी जांच पड़ताल भी करता था। तो कौन था आपका? अमीर हाजिब। कौन था? अमीर हाजिब। तो हाजिरी याद रखना है, ठीक है। यहाँ वर्ड दिखाई दे रहा है हाजिब, तो हाजिरी देता था जो भी, उसका क्या करता था ये आपका लेखा जोखा करता था और जांच भी करता था, क्लियर। देन उसके बाद है आपका अमीर आखुर। तो यहाँ देख सकते हैं राजकीय अश्वशाला का प्रधान, प्रधान था। बरीद मुमालिक, बरीद के बारे में बताया था कि बरीद और सहनाए मंडी, सहनाए मंडी जो था इंस्पेक्टर था, और बरीद जो था गुप्तचर था। किसके समय में? अलाउद्दीन खिलजी के समय में। तो बरीद जहाँ भी दिखाई देगा तो गुप्तचर तो याद रखना ही है, साथ में जो है यह डाक का भी, डाक का भी प्रमुख था। अब भाई गुप्तचर था, जांच करता था, तो डाक विभाग को भी देखना जो है जरूरी था। अगर देखें तो आपका किसी प्रकार से कुछ बेकार चीज़ें ना पहुंच जाए किसी के पास भी, तो उस प्रकार से इसे समझा जा सकता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए दीवाने मुस्तखराज। आइए भाई अब अलाउद्दीन खिलजी का इस पद्धति को समझे। तो वित्त विभाग जो था, अगर देखा जाए वित्त विभाग जो था वो आपका दीवाने मुस्तखराज है, जो कि किसके समय में था? अलाउद्दीन खिलजी के समय में था। अब इसके साथ याद रखना है दीवाने रियासत, जो कि एक बाजार नियंत्रण पद्धति जो है कि आपका प्रतिपादित की थी, स्टार्ट किया था, कौन था आपका? अलाउद्दीन खिलजी। तो यहाँ देख सकते हैं आप दीवाने मुस्तखराज अलाउद्दीन खिलजी ने राजस्व अधिकारियों पर नियंत्रण रखने एवं उन पर उन पर बकाया राशि वसूल करने के लिए इस विभाग का स्थापना की थी, ठीक है। इस विभाग की स्थापना की थी, किस लिए की थी? आपका बकाया राशि के लिए। तो राशि से संबंधित या जितनी आय से संबंधित और व्यय से संबंधित सारी चीजें थी वो आपका वित्त विभाग कौन सा था? अलाउद्दीन खिलजी के समय में दीवाने मुस्तखराज। उसके बाद है दीवाने अमीर को ही, हंसना नहीं है भाई, है ना। तो मोहम्मद बिन तुगलक सर्वप्रथम इस विभाग की स्थापना करता है। इसका क्या जरूरी था कि आपका इसका मुख्य कार्य मालगुजारी व्यवस्था की देख देखभाल एवं भूमि की खेती, भूमि को खेती के योग्य बनाना। मतलब कि एक पद, मैंने प्रणाली बताई थी जिसमें असफल थे आपके, मतलब हमारे दिल्ली सल्तनत में शासन की वाले, शासन किए एक सुल्तान ने जिनका नाम <laughs> मोहम्मद बिन तुगलक रहा है, वो बंजर भूमि को क्या करते, करना चाह रहे थे, आपका उपजाऊ भूमि बनाना चाहते थे। गलत चीज़ नहीं थी लेकिन असफल रहे, ठीक है। तो आपका क्या रहा आपका, इसके लिए ये बना दीवाने अमीर को ही। फिर उसके बाद दीवाने बंदगान फिरोज शाह तुगलक के समय में याद रखना है कि दासों के लिए, दासों से फिरोज शाह तुगलक को बहुत प्रेम था, ठीक है। तो इसने जो है एक विभाग बनाया जिसका नाम था दीवाने बंदगान, तो ये याद रखना है। उसके बाद दीवाने खैरात, तो दीवाने खैरात भी जो है वो फिरोज शाह तुगलक ने बनाया था और ये जो है आपका दान से संबंधित जितनी भी प्रक्रियाएं थी। क्लियर है? आगे बढ़े। सल्तनत काल में सामान्य पदाधिकारी। अब देखो भाई, ये पदाधिकारी से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो पहला क्या है, सरे रिसाल का शिलादार, सरे शिलादार। अब शिलादार क्या करता था, अस्त्र शस्त्र जितने थे वो थे उसकी देखभाल करता था, ठीक है। फिर उसके बाद है ये देखो, बहुत खतरनाक नाम दिखाई देगा ना, सर पर्दादारान ए खास हरम। अब इसको कैसे समझा जाए, तो यह इसे देखना है। खास हरम मतलब कि एक ऐसा जगह जो कि खास है, एक क्षेत्र ऐसा है, एक हरम मतलब कि एक कमरा या एक बिल्डिंग जो है वो खास है। अब जो है उसका क्या बनना है, सर बनना है। और वहाँ पर्दादारान, पर्दादारान मतलब वहाँ पर्दा करना है, तो पर्दा करना है एक खास जगह का और वहाँ के सर बन के बैठना है। तो क्या हो जाएगा आपका कि शाही महिलाओं का रहने का स्थान था जिसका जो है सुरक्षा करता था कौन, सर पर्दादारान ए खास हरम, ठीक है, इतना याद रखना है। फिर उसके बाद है अमीर तुजुक शाही। अमीर तुजुक शाही क्या करता था, तुजुक शाही करता था शाही चिन्ह की देखभाल। अगाची क्या करता था, सुलान, सुल्तान का निजी सेवक था। किताबदार क्या करता था, किताब देखता था, मतलब पुस्तकालय देखता था, ठीक है। मसालदार क्या था, आग जला के रखे रहता था। अब इलेक्ट्रिसिटी तो थी ही नहीं भाई उस समय, ठीक है। नहर बनाए फिरोज शाह तुगलक, और सबसे पहले जो गयासुद्दीन तुगलक ने फिर नहर का निर्माण करा। अब उनको क्या मालूम था कि आपका उसमें टरबाइन कैसे चलाया जाए और विद्युत कैसे उत्पन्न किया जाए, ठीक है। क्षमा चाहूँगा, बता रहा हूँ बस मैं। सैन्य व्यवस्था, सेना के दो प्रकार होते थे। अब देखो ये दो प्रकार कैसे, इसे याद रखना जरूरी। सैन्य व्यवस्था जो है, एक था आपका हरम ए कल्ब, एक था आपका, सॉरी हश में कल्ब और हश में अतरफ। हस में कल्ब और हश में अतरफ। हश में कल्ब जो था वो केंद्रीय सेना थी और आपका प्रांतीय सेना थी हस में अतरफ। मतलब कि अगर दिल्ली सल्तनत में शासन कर रहे हैं तो दिल्ली सल्तनत या दिल्ली के क्षेत्र में कोई अगर सेना थी तो वो आपकी थी केंद्रीय सेना हस में कल्ब। और हश में अतराफ मतलब अतराफ मतलब आसपास के क्षेत्र में अगर कोई सेना थी तो आपकी क्या थी, हस में अतराफ। अतराफ होगा ना, ये अतरफ नहीं होगा, अतराफ प्रांतीय सेना। क्लियर। देन उसके बाद सैनिक शब्दावली देखो तो आपका कुश कंजीर जो था तोप का बिगड़ा हुआ रूप था, ठीक है। मंजनिक देखा जाए तो ये पत्थर एवं आग फेंकने का कार्य करते थे। मंजनिक मतलब कि जैसे बाहुबली मूवी देखना, देखने मत लग जाना भाई, थोड़ा सा उसका मतलब वो देखना जिसमें बाहुबली जो है एक तरफ गुलेल जैसे बन जाता है और उड़ के पहुंच जाता है किले में, ठीक है। तो उस प्रकार का यंत्र था। खर्च क्या था, शिला प्रक्षेप अस्त्र था, ठीक है। गरगज क्या था आपका, एक चलायमान मंच था। सबत क्या था, सुरक्षित गाड़ी थी जिसमें कि आपका जिसको सुरक्षित रखना था उसको रखते थे। अब देखो यहाँ समझने वाली बात, अब आ गया क्या, भू राजस्व निर्धारण पद्धति कैसी थी इनकी, मतलब कर कैसे लेते थे, भू राजस्व ले कैसे लेते थे, भूकर ले कैसे लेते थे। देखो भाई बटाई पद्धति, बटाई पद्धति जो है वो किस पे आधारित थी आपका, जितनी भी उपज मिलती थी हमें, जितनी भी उपज जो है किसी भी किसान को मिलती थी, पहले उसको तौला जाता था, उससे कर ले लिया जाता था। उपज मिली उसको तौले तो आपका कर मिल गया, तो क्या कहलाया आपका, बटाई। फिर उसके बाद फिर बोर्ड महोदय नाराज हो रहे हैं। मसाहत पद्धति क्या है, मसाहत मतलब कि क्षेत्रफल के अनुसार। ये अगर देखा जाए तो इसको लिख सक जान सकते हो आप, ज़्यादा कंफ्यूज मत हो। उत्पादन पे आधारित था, उत्पादन पे आपका क्या लिया जाता था, राजस्व। और ये महोदय थे आपके मसाहत जो है क्षेत्रफल, क्या याद रखेंगे, क्षेत्रफल, इंग्लिश मीडियम वाले एरिया, क्षेत्रफल पे आधारित था आपका क्या, मसाहत। और इन दोनों को अगर मिक्स कर दिया जाए तो आपका मुक्ताई पद्धति था, मतलब दोनों पद्धतियों से कर, कर भू राजस्व प्राप्त किया, किया जाता था। पहले क्या पढ़ा हमने, बटाई। बटाई किस पे आधारित था आपका, पहले क्या याद रखना है हमें, सबसे पहले बटाई। बटाई किस पे आधारित है, उत्पादन में। फिर उसके बाद क्या दिख रहा है आपको, मसाहत। मसाहत किस पे आधारित है आपका, क्षेत्रफल पहले मापा जाएगा, उस पे आधारित आपका भू राजस्व लिया जाएगा। और इन दोनों का कॉम्बो पैक जो था आपका क्या था, मुक्ताई पद्धति। क्लियर है। अब देखो आगे बढ़े, सल्तनत कालीन प्रमुख कर क्या था, खराज। खराज क्या था, टैक्स लिया जाता था किस पे, आपका जो अभी पढ़े हैं उसी पे टैक्स लिया जाता था, ठीक है। खुम्स क्या था, लूटपाट करके आए, लूटपाट करके जो सैनिक आते थे उनसे लिया जाने वाला कर, मतलब सैनिकों से लिया जाने वाला कर क्या कहलाता था आपका, खुम्स, ठीक है। उसके बाद जजिया क्या है, तो जजिया याद रखना है, गैर मुस्लिम, गैर मुस्लिमों पर लगने वाला कर जजिया कहलाता था। जकात, जकात क्या है, मुस्लिम धर्म का पालन करने वाले जिनके ऊपर थे उनके ऊपर कर लगा जाता था, जकात कहलाता था। हर बेशर्ब मतलब पानी या आपका नहर पर कर लगाया गया कर। उसका चरी, चरी मतलब कि चराई जितने भी जानवर करते थे उन पे लगाया गया कर चरी कहलाता था। घरी मतलब कि घर पे रहने वाला टैक्स घरी कहलाता था, ठीक है। आगे बढ़े आइए। अब ये रहा भाई फ्लो चार्ट, इसमें सारी चीज़ें जितनी पढ़ाया हूँ वो सारी चीज़ें आपको दिखाई दे रही होगी। मैं बताते जा रहा हूँ। वजीर क्या था, प्रधानमंत्री था, दीवान आरिज क्या था, सैन्य विभाग बलबन के समय में स्टार्ट हुआ। संस्थापकों का भी नाम लिखा होगा कौन सा विभाग किसने संस्थापित किया, ठीक है। दीवान मुस्तखराज अलाउद्दीन खिलजी वित्त विभाग था। दीवान रियासत व्यापार पर नियंत्रण पद्धति थी, किसने लगाई, अलाउद्दीन खिलजी ने। सेनाएं मंडी अलाउद्दीन खिलजी ने लगाई, बाजार का दरोगा होता था। फिर उसके बाद है मुहतसिब जो है अलाउद्दीन खिलजी था, जो कि जनसाधारण के आचरण का रक्षक यानी नाप, सॉरी आपका नाप तीन का निरीक्षक होता था, ठीक है। उसके बाद है आपका दीवान अमीर को ही मोहम्मद बिन तुगलक के समय में लगा और ये जो है कृषि विभाग के लिए था, बंजर भूमि को उपजाऊ बनाने के लिए। फिर उसके बाद है आपका दीवान खैरात जो कि फिरोज शाह तुगलक के समय में हुआ और जो कि दान पद्धति थी, ठीक है। इस प्रकार की इनकी दान, दान पद्धति थी कि बेरोजगारों पर लगा गया कर होता था और ये जो है इस प्रकार से इसका उल्लेख मिलता है, ठीक है। आगे बढ़े। फिर उसके बाद है दारुल शफा, फिरोज शाह तुगलक राजकीय अस्पताल रहा है। फिरोज शाह तुगलक ने दारुल शफा का निर्माण कराया जो कि एक राजकीय अस्पताल था। दीवाने बंदगान, दीवाने बंदगान जो है वो दासों के लिए बनाया, कौन बनाया, फिरोज शाह तुगलक। फिर उसके बाद है सरुज सुदूर जो है धर्म विभाग रहा है। दीवाने रसाल जो है विदेश विभाग ही रहा है। दीवाने कजा जो है न्याय विभाग रहा है। डाक विभाग रहा है। दीवाने, दीवाने ईशा, ठीक है। आगे बढ़े, आते हैं अब प्रश्न की ओर। हमारा प्रश्न पहला है कि सल्तनत काल में भू राजस्व का सर्वोच्च ग्रामीण अधिकारी था। देखो ये बात समझने वाली है कि सल्तनत काल में ग्रामीण में भी उच्च अधिकारी होते थे और उनका नाम क्या था। तो मैंने बताया कि जो पीछे पिछली चीज पढ़े हैं उसे भी याद रखेंगे, उससे भी कनेक्ट करेंगे और नई चीजें भी सीखने को मिलेगी। तो यहाँ याद रखना है कि आपका सल्तनत कालीन भू राजस्व सर्वोच्च, सर्वोच्च ग्रामीण अधिकारी जो था वो चौधरी, रावत, मलिक या पटवारी। तो मलिक नजर आ रहा है लेकिन मलिक नहीं है, मलिक ना हो के क्या है आपका, चौधरी है। कौन है, चौधरी है। आगे बढ़े, अगला है सर्व कर लगाया जाता था। सर्व से तात्पर्य क्या है, सर्व से शरबत कनेक्ट करना है। शरबत किसमें होता है, पानी में होता है। ज्यादा हम टिपिकल और डिटेलिंग में नहीं जाएंगे। तो सर्व किसमें याद रखना है, शरबत से याद रखना है। और शरबत किससे बनता है, पानी से बनता है। तो आपका क्या हो जाएगा, सिंचाई कर। क्लियर है, आगे बढ़े। अब इतने टिपिकल टिपिकल वर्ड्स है उर्दू के तो थोड़ा सा समझ सकते हैं। हमारी जो मातृभाषा रही वो हिंदी रही है, तो ये सब चीज़ याद करना भी जरूरी है परीक्षा के दृष्टिकोण से। चलो आगे बढ़ते हैं।
जवाबित का संबंध किससे था? ओके ठीक है, ऑप्शन देखते हैं। राज्य कानून से, मुझे तो यही लग रहा है। मनसब प्रणाली को नियंत्रित करने वाला कानून नहीं, टकसाल से संबंधित कानून, कृषि से संबंधित कानून, राज्य कानून से संबंधित तो जो आपका कौन था आपका? जवाबित, जवाबदेही वाले से संबंधित है, जवाब देने वाला, जवाब देने वाला क्या? राज्य कानून को जवाब देने वाला जवाबित। क्लियर, आगे बढ़े। अगला है निम्न में से किसने टंका नामक चांदी का सिक्का चलाया? तो याद रखना है कि इल्तुतमिश वो शासक था जिसने कि सबसे पहले टंका नामक चांदी का सिक्का चलाया। क्लियर, आगे बढ़े, आओ देखते हैं। सल्तनत काल की दो प्रमुख मुद्राएं, सॉरी मुद्राओं का पता निम्नलिखित कूट से मिलता है। ठीक है भाई, ठीक है, देख लेते हैं। हाँ, देखा जाए तो आपका मुद्राओं का पता कूटों से करें। ठीक है, देखो जीतल है एक, ये तो मानता हूँ, और आपका टंका जो कि इल्तुतमिश ने चलाया था, तो जीतल और टंका चलाया था। दाम और रुपया, यस, अभी हम इसके बाद पढ़ेंगे मुगल सल्तनत, और मुगल सल्तनत के बारे में जब पढ़ेंगे हम और मुगल वंश के बारे में पढ़ेंगे, उसमें अफगान शासक <coughs> आपका शेर शाह सूरी जिसका नाम फरीद है, उसकी चर्चा होगी, तो उसमें जो है आपको ये दोनों दिखेगा, दाम और रुपया जिसको उसने चलाया था और रुपया अभी तक चल रहा है। तो आपका जीतल और टंका जो है इसका आंसर होगा, तो टू और फोर इसका आंसर होगा। ठीक है, आगे बढ़े। अगला प्रश्न है हमारा, सल्तनत काल में फवाजिल का अर्थ था। क्या पूछ रहा है? फवाजिल या फवाजिल, ओहो बोर्ड महोदय तुरंत नाराज हो जाते हैं। क्या था आपका फवाजिल? ठीक है, देख लेते हैं भाई। अभी क्या लिखा है? अभिजात वर्ग को दिया जाने वाला कर, अतिरिक्त भुगतान, ऐसा तो नहीं है। वेतन के बदले में निर्धारित मलगुजारी, ये भी नहीं है। हम्म, सल्तनत काल में आपका फवाजिल था इक्तादारों द्वारा सरकारी खजाने में जमा की जाने वाली अतिरिक्त राशि को क्या कहा जाता था? फवाजिल। ठीक है, आगे बढ़े। अगला है हमारा हदीस क्या है? तो हदीस जो है वो आपका इस्लामिक कानून है जिसे कि हदीस कहा जाता है, और आपका ये इसका आंसर हो जाएगा इस्लामिक कानून। क्लियर है, आगे बढ़े। अगला है सल्तनत काल में दीवाने अमीर कोही विभाग निम्नलिखित में से किससे संबंधित था? तुरंत आंसर लगाओ, किससे संबंधित था? कृषि से संबंधित था, जिसको मोहम्मद बिन तुगलक ने बंजर भूमि को आपका उपजाऊ योग्य बनाने के लिए प्रतिपादित किया था। आगे बढ़े, आ जाओ, देखो भाई, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सुमेलित नहीं है? क्या पूछ रहा है? नहीं है। ठीक है, कभी कभी ये भी पूछता है आपका कि कौन सा सुमेलित है। ठीक है, तो कौन सा नहीं है, दिख रहा है ना सब कोई को। दीवाने मुस्तखरात अलाउद्दीन खिलजी बिल्कुल सही है, दीवाने अमीर कोही मोहम्मद बिन तुगलक बिल्कुल सही है, दीवाने खैरात जो है फिरोज शाह तुगलक बिल्कुल सही है, दीवाने रिसा रियासत, दीवाने रियासत जो है वो तो अलाउद्दीन खिलजी ने लाया था, बलबन ने जो है दीवाने आपका अर्ज स्टार्ट किया था, तो ये गलत हो जाएगा, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी आंसर होगा। क्लियर, आगे बढ़े। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही रूप में सुमेलित है? देखो जब जस्ट उसका उल्टा पूछ दिया है, ठीक है, सही पूछ रहा है, सही। दीवाने बंदगान फिरोज शाह तुगलक बिल्कुल सही, पहले ही आंसर मिल गया है, जब हमको याद है तो आगे क्यों पढ़े। ठीक है, दीवाने बंदगान, दीवाने खैरात और दीवाने आपका शफा बनाया था किसने? फिरोज शाह तुगलक ने। क्लियर? आगे बढ़े। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा एक विशिष्टता इक्ता व्यवस्था की नहीं है? ओके, देखो भाई, अब थोड़ा सा ये मिलेगा टिपिकल, देख लेते हैं भाई। इक्ता एक राजस्व एकत्रित करने की व्यवस्था थी, ठीक है, राजस्व इकट्ठा करने की ही प्रक्रिया थी, ठीक है। उसके बाद नहीं है पूछ रहा है ना, ठीक है, ये भी सही है, राजस्व व्यवस्था की थी। सियासतनामा, सियासतनामा इक्ता व्यवस्था की जानकारी का स्रोत है, हाँ सही है, इक्ता व्यवस्था का सियासतनामा पढ़ा जाता है, ठीक। इक्ता से एकत्रित राजस्व सीधा सुल्तान के खाते में जाती थी, गलत बात सर, पूरा राजकीय उसमें जाता था आपका फंड में, तो इक्ता ये नहीं था, तो आंसर क्या हो जाएगा आपके ये, तो आपका दूसरा क्या है, मुक्ति की इक्ता से एकत्रित राजस्व से सैनिक रखने पड़ते थे, हाँ ये भी सही है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा सी। आगे बढ़े। अगला है, दिल्ली सल्तनत में दीवाने अर्ज विभाग की स्थापना किसने की? तो मैंने बताया बलबन ने की। किसने की थी? बलबन ने। आगे बढ़े। निम्नलिखित में से किस शासक ने दीवाने अमीर को ही विभाग स्थापित की थी? तो बताया मोहम्मद बिन तुगलक। आगे बढ़े। सूची एक को सूची दो से सात सुमेलित करें, ठीक है, मिला देते हैं और निम्न कूटों में से जो है आप सही उत्तर का चयन करें, ठीक है भाई, देख लेते हैं। दीवाने अर्ज, दीवाने अर्ज कौन बनाया है आपका? दीवाने अर्ज बनाया है, हाँ दीवाने अर्ज जो है सेना का था, बनाया कौन है ये नहीं पूछ रहा है, पूछ रहा है सेना का, तो एक का चार होगा, ये तो रहा आंसर भाई, बिल्कुल आगे नहीं पढ़ेंगे, पढ़ लेते हैं भाई। दीवाने रिसालत किसका है आपका? दीवान धार्मिक है ना, धार्मिक उद्देश्य से संबंधित है ना आपका, मतलब दीवाने रिसालत एक है आपका धार्मिक से संबंधित और आपका विदेश मंत्रालय से संबंधित, ठीक है, तो इस प्रकार से ले सकते हैं। दीवाने इंशा, दीवाने ईशा जो है, ठीक है, दीवाने ईशा क्या दे रहा है आपका? सरकारी पत्र व्यवहार से संबंधित। दीवाने वजारत जो है आपका वित्त मामलात से संबंधित है, ठीक है, आगे बढ़े। अगला है दीवाने अर्ज विभाग संबंधित है। दीवाने अर्ज विभाग जो है आपका किससे संबंधित है? रक्षा विभाग से, ठीक है, सैनिकों के लिए बलबन बनाया था। आगे बढ़े। निम्न में से किस राजवंश के से अंतर्गत विजारत का चरमोत्कर्ष था? तो याद रखिएगा तुगलक वंश ऐसा था जिस समय वजीर का प्रभुत्व बहुत ही आपका चरमोत्कर्ष में था, यानी विजारत का चरमोत्कर्ष बहुत ही अच्छे लेवल का था। आगे बढ़े। निम्नलिखित कौन सी भूमि उत्पाद पर लगाने वाले कर को इंगित करता है? ठीक है, देख लेते हैं। आपका खुम्स बस नहीं करता, ये तो सैनिकों से लिया जाता था लूटपाट के लिए, तो एक तीन चार होगा आंसर इसका। कहाँ है एक तीन चार?
ठीक है, दिख जाएगा। मतलब खराज, उसर और मुक्तई जो है वो आपका किससे संबंधित था, कहा गया भाई भूमि उत्पादन से। बाकी खुम्स जो है वो आपका किससे था, जब आप सैनिक किसी चीज़ का लूटपाट करते थे तो आपका जो उनसे कर लिया जाता था वो खुम्स कहलाता था। ठीक है, तो खराज, उसर और मुक्ताई होगा इसका आंसर। आगे बढ़े, भारत के किस मध्यकालीन शासक ने इक्ता व्यवस्था प्रारंभ की? अरे इक्ता व्यवस्था प्रारंभ की, ये तो सल्तनत से है, ये आप लोग को देने के लिए प्रश्न है जी। ठीक है, मैं बना दिया होता अभी तो गड़बड़ हो जाता। तो आपका कौन है, इल्तुतमिश, बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर आप लोग को देना है। क्लियर। अगला है, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने एक नगर बसाया जहां अब आगरा शहर है? तो सिकंदर लोदी ने बताया, पिछले कक्षा का आंसर है। बहुत सारे बच्चों ने बहुत सही उत्तर दिया है। मैं उनके उज्जवल भविष्य की मनोकामना करता हूं, दुआ करता हूं उनके लिए। और इसी के साथ हमारा सत्र यहाँ समाप्त होता है। आप लोग को याद रखिएगा कि ये क्वेश्चन का आंसर देना जरूरी है आप लोग को। ठीक है, इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।